नमस्कार दोस्तों, Kotdatimes में आप सभी का स्वागत है। और आप देख सकते हैं कि ढोल बज रहे हैं और पीछे जो है उपखंड कार्यालय कोटड़ा पर धरना प्रदर्शन पिछले तीन दिनों से चल रहा है। आज तीसरा दिन है और सुबह के आठ बजे हुए हैं, आप देख सकते हैं। और मैं चाहूँगा कि धीरे धीरे हम लोग आगे बढ़े। आप देख सकते हैं कि ढोल बजाकर जो है आदिवासी समुदाय जो है धरने का प्रदर्शन कर रहा है और ये इसीलिए प्रदर्शन कर रहे हैं क्योंकि जो बूजा और चकसाण में डैम बन रहा है वो नहीं चाहते कि डैम बने, क्योंकि डैम बनेगा तो लोग विस्थापित होंगे। आइए हम यहाँ पर जो बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं उन लोगों से ही बातचीत करेंगे और जानेंगे कि किस तरीके से यहाँ पर तो जैसा कि आप देख रहे थे कि ढोल बज रहे थे, यहाँ पर लोग बैठे हुए हैं पिछले तीन दिनों से, आज तीसरा दिन है और लोग जो है वो धरने पर ऐसे ही बैठे रहेंगे जब तक कि बांध निरस्त न हो, ऐसा पिछले दिनों से पता चल रहा है। आइए, रात में भी कुछ महिलाएं भी थी, पुरुष भी थे जो कि बाखेल पंचायत के थे। आज दूसरी पंचायत भी बैठेगी और आज की इनकी योजना भी क्या रहेगी वो भी हम जानेंगे। लेकिन यहाँ पर एक महिला है जो कि बाखेल पंचायत से तो नहीं है, इतनी मुझे जानकारी है, उनसे बातचीत करेंगे। अ, नमस्ते।
नमस्ते।
अ, क्या नाम है आपका?
शारदा देवी।
शारदा देवी। तो आप कौन से गांव से हैं?
हम बड़ी सारनी से हैं।
बली चारनी। तो बली चारनी तो अ, मामेर साइड है, तो आप इस धरने में क्यों आए?
हम ये भाई बहन के लिए आए हैं।
अच्छा।
हम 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 ये भी आदिवासी, हम भी आदिवासी हैं, तो हम सहायता के लिए आए हैं।
हम्म,
भाई आदिवासी को दुख पड़े तो आना तो पड़े के नहीं आना पड़े।
हम्म। ते दुख पड़े इसलिए आना એ તો નાવણું પહેરે, પણ થેમો તો દુઃખ નહીં પહેર્યું તેર થેમો કી મજા
अरे मरने पर तो आपने आदिवासी को पड़ा तो हमको ही पड़ा है के आदिवासी तो एक होते हैं कि कोई आदिवासी अलग अलग थोड़ी ना होते हैं, इसलिए।
ते थेमो ठेठ बेलीसाण नहीं आजा हो खारा बाखेल वाला बाखेल आजा है ते कोटड़ा है, कोटड़ी ने आसपास नजीक नजीक कहना हारा पंचायत है, गांव है, वी मन भी आज तारी केम नहीं आवता।
उनको उनको दुख नहीं हो रहा होगा, इसलिए हमको दुख हो रहा है। मैं उनके जात की हूँ, बुबेन नहीं, ये बुबरिया है, मैं बुबेन नहीं हूँ। और हमारा आदमी पत्रकार है तो हार और मोहनी सहायता करता हम भैया में ठीक ठो ने आज तक भी कर रहे हैं हम।
ते बार थे मैं कहना हारा मन भी होपड़े है, थे मो जे बीजी बाइली है वी भी होपड़े है, ते वीणा थे मार हूँ क्या वो है वी इना दे नमा आवे कि नहीं आवे?
आवे सब क्यों नहीं आए, आवे कोटरा वाले कोई ऐसे हो तो क्यों नहीं आवे, दुख के लिए आए हैं कि ये कोई ऐसे तो आए नहीं है। दुख समझे वो आवे, नहीं दुख समझे वो नहीं आवे।
ते ओ डैम बनी तो मतलब हाँ सुकोय मन भी विस्थापित हुआ है कि खाली बात कर रहे हैं?
तो डैम बने तो तब केम करीन डैम बने है डैम नहीं बने एम करीन तो हारा टाटी मरिए रात में बैठा बैठा ओन परो रहो ये केम करीन डैम बने। इस लोग बागों को सबको कुछ सब वो करे फिर डैम बनावे और लोग बागों को जे जे कोई केर है कुआ है ज़मीन है इनका ठिकाना करे फिर डैम बनावे नहीं तो डैम नहीं बनने देंगे किसी हालत में यहाँ बैठे रहेंगे।
तो दोस्तों आपने आ, सुना कि डैम जो है वो लोग नहीं चाहते हैं और यहाँ पर बहुत अलग अलग जगह से भी समर्थन के लोग आ रहे हैं। बाखेल से एक महिला है उनसे बातचीत करेंगे और मैं चाहूँगा कि हमारे कैमरामैन थोड़ा नीचे झुककर वीडियो बनाएँगे तो शायद पीछे के लोग भी आ पाएँगे अच्छे से। हूँ नाम है हमार मोदेण किया गम ना हो?
मोदन बाखेल
बाखेल गम ना हो। ते रात ते थे खारा सोता हो?
एक हासत
हम्म। ते रात आखिर रात हम खा होता ते मतलब किम लागू ठीक लागू के?
सपा બધું लागू है। राटो राटो न मरिए छोटो छोटो बसों मिली ना ये आखिर रात अमन मच्छर खातो અમે આખી રાત ટાટો ન મુआ હઈએ અમાર ડેમ ને આવે એમ કહીને અમે આખા જુરણ કરીએ ખા.
मच्छर खाता।
हम्म।
અમાર ડેમ નહીં જોઈ જાય તો નાનકો નાનકો છોટો બસો મિલીને પીસાવી હઈએ.
ते डैम बेन ही वेखारू थे मार कोई कैर न जमीन बीज जाए है के ईड़ा हाथ आ जाई मस्त।
જમી કુવા सब जो है हमार हारो तो અમે छोटो बसों लीने અમે ક્યાં જઈએ? તો અમે ઇતન રાતનો જુરણ કરીએ ખા.
हम रात को तो जुरेन करिए तन देतु है तो हमारे वास्ते कोई सुनवाई नहीं करता।
તણનું દેતું હે સુનવાઈ સુનવાઈ નહીં કરતો અમાર.
आखिर रात मच्छरों खाता है मैं।
हूँ न मैं थे मार सीता देवी थे मत बाखेल ना हो।
सीता देवी। बाकी न हो।
ते थे मैं किम लागे ओ डैम वास्ते थे मो आज तीसरो दिन है ते डैम मतलब आवणो है कि नहीं आवणो कि कोई सरकार आविन कोई बात भी कह रही के?
कोई नहीं करी हमारी कोई सुनवाई है नहीं। ने हमारे कोई जमीन है ते हरी जाती रहे है कोई डूबमा जाती रहते हम कौन जाइन जीविए? एमा एमा सरकार के खामिल है हमारी कोई सुनवाई नहीं करतू एमा आखिर रात एमा ताड़ना देता है तो हमारी कोई सुनवाई नहीं एमा आखिर रात मैसर खाता है हमारे बाल बेसियो है एमा के खजाइन जीवन जीविए? हमारे वास्ते कोई सुनवाई करतू नहीं एमा के खजाइन जीवा?
हम्म
ते हमारे वास्ते कोई हमारी बाड़ा नहीं करता। एमा इतरो हारो जमी मिलिन के खजाई एमा कौन सरकार कोई जमी आले? ते एमा आविन ताड़ना then बेही रहे यहाँ का।
हम्म। ते थे मार सोर अभी जो है कि नहीं?
सोरो मारे एक है।
अच्छा पहनवा भी जाए कि कोई?
पेणवा जाए पण पेणवा जाए तो इना कुण आले जमी कोई आले? एकलो है छोकरो मार ने छोकरियो है सो
हम्म तो पहनवा कोई नहीं जातो?
पेणवा जाए सोरियो हारा जाए।
हारा जाए है। ते जे स्कूल है वह डैम में डूबना नहीं है कि नहीं डूबना नहीं?
ते डूबना नहीं है कि स्कूल में नहीं रे।
हारो डैम डैम में जातो रहे है ने केखा जाइन पेणवा छोकरो केड़ा जाए पेसे केड़ा नौकरियों कुण नौकरियों आले ते पेणावियो एमार पेणावियो खैरसो कर के पेणावियो केड़ा नौकरी जाइन कुण नौकरी आले ते हारो केड़ा रेखरतो इडो हारा रोन फिरिए इनो परमेश्वर एमोय तू आशीष देजे पिता। एमोय केड़ा जेमी आले कुण आले भगवान एमोय कुण जेमी आले एमो सौ लेन दस सौ लेन एमो फिरतो एमोय कुण आले जेमी ते एमो केखा जाइन जीवो।
तो दोस्तों सीता जो कि बाखेल से है, उन्होंने बातचीत की और आपने सुना। आज 30 नवंबर 2022 का दिन है, सुबह के आठ बज चुके हैं। करीबन जब से धरना शुरू हुआ तब से लेकर अभी तक इकतालीस बयालीसवां घंटा चल रहा है, लेकिन अभी तक ना सरकार का कोई अधिकारी ना प्रशासन का अधिकारी इन लोगों से बातचीत करने के लिए आया है। तो कितनी निर्दयी है वो सरकार, वो प्रशासन जो कि इन लोगों के दख दुख और दर्द को नहीं देख पा रही है, नहीं समझ पा रही है। यहाँ पर एक और भाई है, उनसे बातचीत करेंगे बाखेल के। नमस्ते, क्या नाम है आपका?
नमस्ते भाई। हेमराज।
हेमराज जी, तो आप भी बाखेल से हैं?
जी सर।
तो आप धरने को धरने में आए हैं तो बांध निरस्त के लिए आए हैं?
निरस्त के लिए आए।
अच्छा, तो अगर निरस्त नहीं होगा तो क्या करेंगे?
क्या करें सर, निरस्त नहीं होगा तो हम कहाँ जाएंगे? हमारे बच्चे भी स्कूल भी जाना ख़राब हो जाएंगे, शिक्षा भी नहीं मिलेगा बच्चों को, फिर हम कहाँ जाके बैठेंगे, कैसे जिएंगे, बच्चों को कैसे पालन पोषण करेंगे?
तो सरकार ने आपसे कोई बात की कि आपके बच्चों के लिए हम ये व्यवस्था कर देंगे, आपके घर की ये व्यवस्था करेंगे, खेतों की ये व्यवस्था करेंगे?
सरकार कोई बात नहीं करती, कोई सरकार हमें पूछती भी नहीं है, अधिकारी भी कोई पूछते भी नहीं, सरकार के भी कोई नहीं आता आदमी।
तो क्या लगता है, मतलब सरकार बांध बना ही देगी क्या?
कैसे बनाएंगे, हम नहीं बनाने देंगे, हम कहाँ जाएंगे? सरकार बनाएगा तो हमारे को मार देगा, ये गोली मार देगा सीधी। वहाँ क्या गोली मारे, यहाँ तहसील में गोली गोली मार देगा, ख़त्म करेगा, जब बनने देंगे।
तो दोस्तों आपने हेमराज जी को सुना, उन्होंने क्या कहा। आइए अब और भी बहुत सारे यहाँ पर लोग हैं, हालांकि मैं सबसे तो बात नहीं कर सकता, लेकिन सभी की मंशा, सभी का कहना यही है कि बांध नहीं बनना चाहिए। और तीसरा दिन है आज बांध को निरस्त करने के लिए लोग जो धरने पर बैठे हैं उसका। तो आज की योजना क्या रहेगी, या फिर आज जैसा कि दूसरी पंचायत आने वाली है और मेरे ख्याल से यहाँ पर जो लोग हैं वो केवल पंचायत के रहते हैं, तो शायद इस वजह से कोई अधिकारी बात करने नहीं आता। क्या कारण है? वो पूर्व सरपंच है, उनसे बातचीत करते हैं बाकिल के। तो क्या लगता है सरपंच जी, जैसे कि आप पिछले तीन दिनों से यहाँ पर लोग धरने पर बैठे हैं, अभी तक आखिर अधिकारी क्यों नहीं आ रहे हैं?
क्या पता साहब, हमने तो अधिकारियों के लिए पहले से सब कह रखा है, लेकिन हमारे से अभी तक कोई बात ही नहीं हुई है।
जी।
तो क्या मतलब क्या लगता है उनको मतलब दुखी नहीं है कि इतने सारे हमारे लोग बैठे हैं जिनका हम काम करते हैं और अगर ये लोग ही नहीं होते तो यहाँ पर कोई अधिकारी होता क्या?
अब लोग नहीं होते थे अधिकारी तो कहाँ बैठते क्या मतलब था अधिकारी यहाँ आने का? लेकिन अभी तक यहाँ अधिकारी घूम रहे हैं, आसपास में जा रहे हैं, लेकिन अभी तक हमारे को आके यूँ नहीं बोला है कि भाई कैसे बैठे हो, क्या दिक्कत है, ये तक भी हमारे को नहीं पूछा है अभी तक।
तो क्या लगता है इनको कोई दुखी नहीं होता होगा?
तो इनको क्या दुख है? इनको दुख ही नहीं है, आराम से बेंगलोर में सोए हैं, पंखों के नीचे सोए हैं, हम बैठे हैं जो हमारे को सर्दी में बैठे हैं या मच्छर खा रहे हैं और दुखी हो रहे हैं।
और जैसा कि आज तीसरा दिन है और आज की योजना कैसे कुछ रहने वाली है?
आज की योजना हम हमने जो ये तय किया है कि हमारे दस ग्राम पंचायतें जा रही हैं तो बारी बारी से हम बैठेंगे। तो आ, आज कल से हम बैठे हैं बाकिल पंचायत के तो आज जेड पंचायत के लोग आएँगे और जेड पंचायत के लोग आएँगे। जब हम यहाँ यहाँ से उठेंगे तो बाकी और भी हम हम सरपंच लोग तो हम तो हम लगातार इनके साथ ही रहेंगे। जब तक धरना रहेगा जब तक हम सभी पंचायतों के सरपंच तो साथ ही रहेंगे। हमारे संघर्ष समिति के सदस्य और हम लोग तो साथ ही रहेंगे सब।
जी। तो जैसा कि यहाँ पर कोटड़ा में पंचानवे प्रतिशत आदिवासी समुदाय है और इस कारण बहुत सारी संस्थाएँ, बहुत सारी एनजीओ जो कि शिक्षा के क्षेत्र में आदिवासियों के लिए काम करती है, लेकिन वो अब तक नहीं आई है, तो उन सारी संस्थाओं को आप क्या कहना चाहते हैं?
ये जितनी भी जो संस्था यहाँ काम कर रही हैं, इनको मैंने बोला भी है कि आप आओ और हमारा सहयोग करो और आपका भी फ़ील्ड ये है तो यूँ बोला है, लेकिन वो आए नहीं है। फिर फिर अभी भी हम वापस उनको एग्री करेंगे कि आप लोग भी यहाँ आओ और जो भी जो यहाँ की जो समस्या है लोगों की वो आप भी रखो, यूँ हमने उनको भी बोल रखा है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। और यहाँ पर एक और सामाजिक कार्यकर्ता है और पत्रकारिता में उन्होंने कार्य भी किया हुआ है, तो मैं उनसे ये पूछना चाहता हूँ कि अगर पिछले तीन दिनों से यहाँ पर लोग बैठे हुए हैं तो अब तक आखिर बड़ी जो टीवी चैनल है, बड़े-बड़े जो मीडिया है, वो क्यों नहीं आ रहे, और अगर वो नहीं आए तो उन लोगों से आपका क्या कहना है?
मैं सबसे पहले तो विनोद जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आपने ऐसी बड़ी सर्दी में आपने रुक के इस समाज के साथ, एक गांव के साथ, एक पंचायत के साथ, यहाँ के लोगों के साथ जो रात बिताई है, आपको स्वयं को ये पता चलता है कि ठंड क्या होती है और माहौल रात का ठंडे सर्दी का माहौल क्या होता है। आपने बहुत अच्छा सवाल किया है कि हमारे साथ अभी ती, ये तीसरा दिन है, मैं तीसरे दिन से रेगुलर बराबर इन लोगों के साथ बैठ रहा हूँ और ये महसूस कर रहा हूँ कि यहाँ जितना भी एनजीओ है या संस्थाएं जो काम कर रही हैं आदिवासियों के लिए, आदिवासियों के विकास के लिए, लेकिन कहीं न कहीं प्रशासन का उन पे डर है। दूसरा, प्रशासन मीडिया पे भी ऐसा कुछ प्रभावित कर रहा है जो मीडिया अभी तक यहाँ जो नेशनल न्यूज़ है या जो बड़ी जो न्यूज़ चलाने वाले अभी तक नहीं आ पा रहे।
तो बहुत सारे मीडिया के लोग भी सुन रहे होंगे जो कि अलग अलग टीवी चैनल में कार्य कर काम कर रहे होंगे, कई दूसरे मीडिया में भी काम कर रहे होंगे, तो उन सारे मीडिया कर्मियों को आपका क्या कहना है?
उसके लिए मैं ये कहना चाहूँगा कि यहाँ जो आज से नहीं सैकड़ों सालों से अंग्रेज़ों के टाइम से जिस तरह का जो आदिवासियों के खिलाफ जो शोषण होता आ रहा है वो आज भी शोषण हो रहा है। और जिस तरह से जिन आन बान करते हुए एक मतलब बहुत ही तुरंत प्रभाव से कार्य करते हैं, जिन्होंने बजट पास करवा दिया गया है, जो कम था पहले उसको बजट को बढ़ा दिया गया है, तो यहाँ कहीं न कहीं लोगों को जैसे तैसे भगाओ और वहाँ लोग दूसरे लोगों के लिए सुविधा करो, ऐसा नहीं हो। मैं चाहूँगा कि उनको आके इनका इसको आगे में बढ़ाना चाहिए।
जी। तो जिस तरीके से देवीलाल जी ने कहा कि अन्य मीडिया भी यहाँ पर अगर आती है तो मेरे ख्याल से ये जो लोग पिछले तीन दिनों से धरना देकर परेशान हो रहे हैं, इनके घर बार छोड़कर, इनके बच्चों की हालत घर पे कैसी होगी, इनके जो पशु है उनकी हालत कैसी होगी, जो व्यक्ति ये सब कुछ देखता है उसी को एहसास होता है। तो मैं जितने भी मीडिया कर्मी सुन रहे हैं, सरकारी अधिकारी सुन रहे हैं, एक बार आकर इनसे मिलो तो सही, इनके दुख को तो जानो, पूछो तो सही, ये कैसी हालत में जी रहे हैं और कैसी हालत में यहाँ पर रह रहे हैं। तो इसी बात के साथ मैं आज तीसरे दिन की जो अपडेट है वो दे रहा था। और देवीलाल जी और कुछ कहना चाहते हैं?
मैं सभी जो भी इस चैनल को सुन रहा है या देख रहा है या इस चीज़ को जो समझ रहा है, उससे मैं हाथ जोड़ से विनती करता हूँ कि एक आदमी, एक आप कर्मचारी हो, चाहे कोई भी अधिकारी हो, एक घर बनाता है तो उसको घर बनाने के लिए सालों लग जाते हैं और कितनी मेहनत लग जाती है उन छोटे छोटे मकानों के लिए। हमारे जितने भी भाई बहन जो बैठे हैं उनकी स्थिति पे क्या गुजरती होगी। मैं निवेदन करता हूँ कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा भाई विनोद की से ओर से आगे और बढ़ाए।
जी। तो दोस्तों आपने सुना कि लोगों का जो दुख है वो बहुत ही गंभीर है और अगर आप इसे समझ पा रहे हैं तो ज़रूर यहाँ पर आए, लोगों से बातचीत करें। मैंने केवल कुछ लोगों से बातचीत की, लेकिन यहाँ पर जो लोग उपस्थित हैं उनका सबका अलग अलग दुख है। डैम की वजह से विस्थापित होंगे और उसके बाद वो कहाँ जाएंगे, ये समस्या तो जस की तस है, क्योंकि सरकार ने बजट पास कर दिया, स्वीकृत राशि भी पारित कर दी और बांध बनाने की घोषणा और सब कुछ हो चुका है। तो जो भी लोग सुन रहे हैं वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। आज तीसरा दिन है और ये धरना कब तक चलेगा इसकी कोई सीमा तय नहीं है और जब तक चलने वाला है जब तक कि बांध निरस्त न हो। तो वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि लोगों को पता चले और इस डैम को निरस्त करवाने के लिए अधिकारी, प्रशासन सब कुछ एक होकर कोशिश करे। तो आप बने हुए थे आपके अपने दोस्त विनोद के साथ Kotdatimes में। नमस्कार।